दिवाली से पहले तूफान बना यह शेयर, एक महीने पहले आया था आईपीओ, अब निवेशक मालामाल। दिवाली मुहूर्त ट्रेडिंग से पहले शेयर बाजार में कई ऐसे नए शेयर हैं जिनमें तूफानी तेजी देखने को मिल रही है। ऐसा ही एक share manoj vaibhav gems and jewellers limited का है। इस कंपनी के शेयरों की ठीक एक महीने पहले बाजार में लिस्टिंग हुई थी। लिस्टिंग के दिन आईपीओ पर दाव लगाने वाले निवेशकों को झटका लगा था। इस ज्वेलरी शेयर की बीएसई और एनएसई पर दो सौ पंद्रह रुपये पर फ्लैट लिस्टिंग हुई थी। हालांकि फ्लैट लिस्टिंग के बाद यह शेयर लगातार बढ़ रहा है। क्या है शेयर की कीमत? बता दें कि manoj vaibhav gems and jewellers का शेयर आज यानी 9 अक्टूबर को एनएसई पर तीन सौ बाईस रुपये चालीस पैसे प्रति शेयर के नए शिखर पर पहुंच गया। ऐसे में उन निवेशकों को लगभग 50% रिटर्न मिला है जो फ्लैट लिस्टिंग के बावजूद बेचकर बाहर नहीं निकले थे। इश्यू प्राइस कितना था? manoj vaibhav gems and jewellers के प्रारंभिक सार्वजनिक पेशकश आईपीओ के लिए प्राइस बैंड दो सौ चार रुपये से दो सौ पंद्रह रुपये प्रति इक्विटी शेयर निर्धारित किया गया था। लिस्टिंग के तुरंत बाद शेयर ने अब तक के निचले स्तर दो सौ दो रुपये प्रति शेयर को भी टच कर लिया था। हालांकि इसके बाद रिकवरी की वजह से शेयर तीन सौ बाईस रुपये के नए स्तर पर है, जो अपने रिकॉर्ड निचले स्तर से लगभग साठ प्रतिशत रिटर्न को दिखाता है। क्या कहते हैं expert manoj vaibhav gems and jewellers के शेयरों में वृद्धि के कारण पर बात करते हुए प्रॉफिट मार्ट सिक्योरिटीज के रिसर्च हेड अविनाश गोरक्षक ने कहा, त्योहारी माहौल की वजह से ज्वेलरी की खरीदारी बढ़ रही है, इसका फायदा शेयर को भी मिल रहा है। बाजार को उम्मीद है कि दिवाली 2023 के कारण कंपनी चालू तिमाही में अधिक कारोबार आकर्षित करेगी।